हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी Chamet एप्लीकेशन है। Chamet एप्लीकेशन में जो भी होस्ट काम करती हैं, अगर वो अपनी agency को चेंज करना चाहती हैं तो वो agency को चेंज कैसे कर सकती हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाऊंगा अपनी इनकम कि Chamet एप्लीकेशन को यूज़ करके यहाँ पर मैंने agency ले रखी है, उस agency को लेके मैंने कितना अच्छा कमीशन वहाँ से कमाया है। अगर आप वो agency लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर व्हाट्सएप लिंक भी मैंने डाल रखा, अपना मोबाइल नंबर डाला हुआ है, आप मुझे वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरी टीम आपको जूम मीटिंग ज्वाइन करा के, ठीक है, लाइव आपको मीटिंग में ज्वाइन करा के आपको अकाउंट बाइंडिंग या जो भी जो भी प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व करेगी, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं, पहले अपनी इनकम देखेंगे, फिर हम समझेंगे कि जो होस्ट है वो अगर एक agency में काम कर रही है और वहाँ पर उसको अच्छा प्रॉफिट नहीं हो रहा है, या फिर वो एजेंट उसको टाइम पर पैसे नहीं दे रहा है या कम पैसे दे रहा है, तो उसको अगर अपनी agency चेंज करनी है तो वो कैसे चेंज करेगी, agency चेंज कैसे होगी, वो हम सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले अपनी इनकम देखते हैं, फिर इस एप्लीकेशन के बारे में समझते हैं कि agency चेंज कैसे होगी। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, 30 मई 2022 आपको साफ-साफ दिख रहा है कमीशन, सिर्फ कमीशन, ठीक है, सिर्फ कमीशन दो हज़ार सात सौ चौवन डॉलर, तेईस मई को दो हज़ार तीन सौ अड़सठ, सोलह मई को दो हज़ार छः सौ अड़तालीस, नौ मई को दो हज़ार छः सौ उन्नीस, दो हज़ार छः सौ डॉलर से ज़्यादा का कमीशन एक वीक में, ठीक है। अगर हम इसको डॉलर को इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे तो लगभग दो लाख के आसपास जो है वीकली पैसा आया है। इतना बड़ा अमाउंट आपको agency लेने से मिल रहा है। तो दोस्तों देर मत करिएगा, agency ज्वाइन कीजिएगा। वहाँ पर क्या करना है, होस्ट को ज्वाइन कराना है। होस्ट को ज्वाइन करा के इतनी बड़ी इनकम आप वहाँ से ले सकते हैं। सिर्फ कंपनी कमीशन, होस्ट से मिलने वाला पैसा तो अलग है, ये आपको इतना कंपनी अपनी तरफ से दे रही है। तो उम्मीद है यहाँ से आप समझ गए होंगे कि आपको agency ले कितना बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप लिंक भी डाले मैंने डाल दिया। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको agency चेंज करनी है तो वो कैसे होगा। कोई होस्ट काम कर रही है किसी एजेंट के अंडर में और वहाँ से उसको पैसे नहीं मिल रहे हैं, या वो एजेंट उसको कम पैसे दे रहा है, तो वो agency चेंज कैसे करेगी। उसके लिए आपको क्या करना है, एप्लीकेशन को ओपन करना है। मैं आपको दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। इस एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं तो सबसे पहले एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको राइट साइड कॉर्नर में जो भी ऑप्शन दिखेगा, मैं दिखा देता हूँ आपको। जो राइट साइड में ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिख रहा है, इस ऑप्शन के ऊपर जाना है। तो जब आप इस ऑप्शन के ऊपर चले जाते हैं तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, message, my level, my card, my profile, my earning, इस तरह से आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखते हैं। तो उसमें क्या करना है, आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप सेटिंग्स ओपन करेंगे, ठीक है। सेटिंग्स ओपन कर लेना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको क्या ऑप्शन दिख रहे हैं, लैंग्वेज, ब्लॉक लिस्ट, ये सब। तो इसमें आपको अबाउट अस के ऊपर जाना है। अबाउट अस के ऊपर जाने के बाद आपको क्या दिख रहा है, डिलीट अकाउंट।
कोई भी ऐसा शॉर्टकट नहीं है जिससे आप agency डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं। ये मैं आपको बता देता हूँ, agency डायरेक्ट कोई भी होस्ट नहीं कर सकती है। उसको क्या करना है, agency चेंज करने के लिए उसको अपना अकाउंट डिलीट करना पड़ेगा। फोर्टीन डेज़ का टाइम लगता है। फोर्टीन डेज़ के टाइम के बाद ये अकाउंट डिलीट हो जाएगा। उसके बाद वो अपना दोबारा से नया अकाउंट बना सकते हैं। तो अगर मैं इस डिलीट अकाउंट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने क्या चीज़ें आ रही हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा बैलेंस, जैसे मैं बॉयज़ हूँ तो बॉयज़ की आईडी है, इसी तरह से गर्ल्स की आईडी दिखेगी वहाँ पर beans. After deleting account the balance and earning will be unable to use, यानी कि अगर किसी होस्ट ने यहाँ पर पैसे कमा रखे हैं, ठीक है, और उसका एजेंट उसको पैसे नहीं दे रहा है, अगर वो यहाँ से डिलीट करती है अपनी अकाउंट को तो ये बीन्स उसके डिलीट हो जाएंगे। ये ना तो उसके एजेंट को जाएंगे ना ही वो इनको विड्रॉल कर सकेगी। तो डिलीट करने से पहले एक नंबर वन बात क्या ध्यान में रखनी है, संडे से पहले डिलीट नहीं करना है। संडे को, मंडे को सेटलमेंट होती है, हमें पता है सोमवार को जो है इसकी सेटलमेंट होती है अर्निंग की। अर्निंग की सेटलमेंट कब हो रही है, मंडे को, ठीक है। मंडे से पहले इसको डिलीट नहीं करना है, उसके बाद ये सेटलमेंट हो जाएगी, फिर इसको डिलीट करना है, ठीक है। फ़ोन नंबर आपको देख लेना, after we are unable to relate your account, यानी कि ये नंबर से आप दोबारा सेम नंबर से agency बना सकते हैं, एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले इस अकाउंट को डिलीट करना पड़ेगा। डिलीट करने के बाद दोबारा से इसी नंबर को यूज़ करके आप दोबारा से आईडी बना सकते हैं एप्लीकेशन में और फिर किसी नए एजेंट में ज्वाइन हो सकते हैं। अगर मेरी agency में ज्वाइन ज्वाइन होना चाहती हैं तो मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा और जितना का जितना पैसा मेरे अकाउंट में आपकी agency से आएगा पूरा का पूरा पैसा एक शीट बना के, एक्सेल शीट बना के आपको स्क्रीनशॉट शेयर करके, स्क्रीन रिकॉर्डिंग शेयर करके मैं आपको पूरा पूरा पैसा दूंगा। यहाँ पर मैं कोई भी ऐसा लालच नहीं करता हूँ कि मैं आपको पहले तो मैं आठ सौ रुपये दूँ टेन डॉलर के और फिर धीरे धीरे मैं आपको बोलूँ कि आप सौ डॉलर काम करोगे तो मैं आपको पैसे दूंगा, आप दो सौ डॉलर काम करोगे तो मैं आपको आठ सौ दूंगा, नहीं तो मैं आपको साढ़े छः सौ रेट में दूंगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मुझे आपकी agency में आपके काम करने से टेन डॉलर के अगर मुझे सेवन फोर्टी थ्री या सेवन एट्टी थ्री आ रहे हैं तो मैं आपके तीन पैसे, तीन रुपये भी नहीं रखूँगा, पूरे के पूरे आपको पे कर दूँगा, ठीक है। ये मेरा जो है अभी तक का रहा है, रिकॉर्ड रहा है। मैंने कोई भी अभी तक ऐसा कुछ लालच ना मेरी agency ने किया ना मेरे टीम मेंबर्स ने किया है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर रीज़न लिख देना है, कुछ भी रीज़न टाइप कर देना है कि एजेंट, यहाँ पर लिख दिया एजेंट्स not behaving properly, ठीक है, ऐसा करके लिख सकते हैं आप, इसलिए हमें काम बंद करना पड़ रहा है, ठीक है। ऐसा करके आप कुछ भी लिख सकते हैं, या फिर एप्लीकेशन नोट वर्किंग करके, एप्लीकेशन है ना, प्रॉब्लम, एप्लीकेशन नोट वर्किंग भी आप लिख सकते हैं, नोट वर्किंग प्रॉपरली ऐसा करके आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो जिससे क्या होगा कि agency को समझ में आएगा कि हाँ एप्लीकेशन को कि वो वर्क नहीं कर रही है। इस तरह से आप कुछ भी रीज़न लिख के यहाँ पर आप डिलीट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आफ्टर डिलीटिंग अकाउंट, यहाँ पर देख लीजिएगा कि you recover account after within fourteen days. यहाँ पर आप देख सकते हैं आफ्टर फोर्टीन डेज यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर एकदम डिलीट हो जाएगा। फिर आप दोबारा से इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो उम्मीद है यहाँ से आप सीख गए होंगे कि आपको अपना डिलीट करना पड़ेगा अकाउंट। इस तरह से जो होस्ट हैं वो अपनी agency चेंज कर सकती हैं एक एजेंट से दूसरे एजेंट में। इसके अलावा कोई भी शॉर्टकट नहीं है कि आप अपनी agency कैसे चेंज करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको chamet agency के रिगार्डिंग हर एक जानकारी स्टेप बाय स्टेप पूरी की पूरी मिलती रहेगी। कोई भी डाउट है तो मुझे इस नंबर पे कॉल कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा। मेरी टीम ट्वेंटी फोर बाई सेवन उस पर अवेलेबल रहती है। मैक्सिमम कोशिश कीजिएगा कि मुझे मैसेज करें व्हाट्सएप में, ठीक है। कॉल में कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता है कि कॉल रिसीव ना हो पाए, लेकिन मैसेज के रिप्लाई आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। और अब तक का मेरा रिकॉर्ड रहा है कि हंड्रेड परसेंट जो है सेटिस्फैक्शन रहा है जिन्होंने भी मुझे मैसेज किए हैं उनके सवालों का। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।